आज है 29 अप्रैल 2023, दिन शनिवार। Welcome back to clean news UP. चलिए देखते हैं उत्तर प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। CM योगी ने दिया बड़ा तोहफा, दीपावली और होली पर मिलेगा एक एक फ्री घरेलू सिलेंडर। आगरा के जीआईसी मैदान पर नगर निकाय चुनाव को लेकर हुई सभा में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सरकार द्वारा जनहित में चलाई जा रही योजनाओं के बारे में विस्तार से बताया। उन्होंने कहा कि सरकार उज्ज्वला योजना के तहत दीपावली और होली पर एक एक फ्री सिलेंडर प्रदान करेगी। सीएम योगी ने कहा कि उत्तर प्रदेश में छह साल में विकास के काफी काम हुए। पहले जो लोग यहाँ आते थे वे कूड़े का ढेर देखकर जाते थे, लेकिन अब वो जी ट्वेंटी समिट में आए होंगे तो आगरा स्मार्ट सिटी के रूप में नजर आया। जी ट्वेंटी समिट में जो भी प्रतिनिधि आगरा आएगा वो यहाँ की कला, मेहमान नवाजी और सजावट से खुश होकर जाएगा। यूपी के कस्तूरबा विद्यालयों से हटाए जाएंगे सभी पुरुष स्टाफ, छात्राओं की सुरक्षा के लिए कदम। प्रदेश भर में संचालित सात सौ छियालीस कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालयों में कार्यरत सभी पुरुष स्टाफ को हटाया जाएगा। महानिदेशक स्कूली शिक्षा और समग्र शिक्षा अभियान के राज्य परियोजना निदेशक विजय किरण आनंद ने 25 अप्रैल को सभी जिलाधिकारियों को पत्र जारी कर शैक्षणिक शिक्षणेतर पुरुष कार्मिक का नवीनीकरण न करने का आदेश दिया है। डिजिटल शिक्षा के गुर सीखने के लिए साइंस में बारहवीं कर रहे छात्रों को विभिन्न आईआईटी में भेजेगी सरकार। डिजिटल शिक्षा के गुर सीखने के लिए प्रदेश के साइंस में बारहवीं कर रहे छात्रों को देश के अलग अलग आईआईटी में तकनीकी प्रशिक्षण के लिए भेजा जाएगा। इस साल प्रदेश में डेढ़ सौ छात्रों को आईआईटी मंडी हिमाचल प्रदेश भेजा जा रहा है। वहां मई के दूसरे सप्ताह में पहुंचने वाले इन विद्यार्थियों को रोबोटिक्स व आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रशिक्षण दिया जाएगा। इन बच्चों के प्रशिक्षण पर होने वाले खर्च को कौशल विकास मिशन एवं माध्यमिक शिक्षा विभाग संयुक्त रूप से वहन करेगा। गोरखपुर में सीएम योगी बोले, भाजपा सरकार में पूरी दुनिया भारत के सम्मान में खड़ी। गोरखपुर में सीएम योगी ने राप्ती नगर में आयोजित भाजपा की जनसभा को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि दुनिया पहले हमें शक भरी निगाहों से देखती थी, भारत के बारे में उनकी अच्छी राय नहीं थी। राजनीति के कारण उस समय की पीढ़ी को भुगतना पड़ा। अब भाजपा सरकार में पूरी दुनिया भारत के सम्मान में खड़ी है। निकाय चुनाव के सहारे मोदी के मिशन पर योगी कर दी लोकसभा सीट्स की जमीन तैयार। उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव के सहारे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मोदी के मिशन 2024 पर निकले। पांच घंटे के दौरे में उन्होंने आगरा, मथुरा, फिरोजाबाद की तीन मेयर सीट संग चार लोकसभा सीट की जमीन तैयार की। आगरा के जीआईसी मैदान से उन्होंने कहा कि पीएम का विजन ही यूपी का मिशन है। बारह महीने के बाद लोकसभा 2024 के चुनाव होने हैं। आगरा में लगातार छह बार से मेयर की कुर्सी पर भाजपा काबिज है। मथुरा और फिरोजाबाद मेयर सीट भी भाजपा के पास है। सीतापुर में बोले सीएम योगी, पिछले नौ साल में देश की तस्वीर बदली, काशी की तरह नैमिषारण्य का भी होगा कायाकल्प। काशी चमक चुकी है, अयोध्या में भव्य श्री राम मंदिर का निर्माण हो रहा है, मथुरा वृंदावन के कायाकल्प का काम चल रहा है, अब बारी नैमिषारण्य की है। काशी विश्वनाथ धाम की तरह ही नैमिषारण्य का कायाकल्प होने के बाद यहाँ धार्मिक पर्यटन बढ़ेगा, जिससे हर सेक्टर में रोजगार के अवसर बड़े पैमाने पर सृजित होंगे। ये बातें मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शुक्रवार को नैमिषारण्य में आयोजित चुनावी जनसभा में कही। उन्होंने यूपी में हो रहे नगर निकाय चुनाव को देवासुर संग्राम बताते हुए कहा कि कभी इस नैमिषारण्य की भूमि से महर्षि दधीची ने दैवीय शक्तियों की विजय के लिए अपनी अस्थियां वज्र बनाने के लिए दी थीं। इस समय भी इस चुनाव में दानव रूपी भ्रष्टाचारियों, दुराचारियों, माफिया और अपराधियों को सबक सिखाने का है। दस हजार किसानों को चौसठ दशमलव सात प्रतिशत मुआवजा जल्द मिलने के आसार। जेपी इंफ्राटेक से प्रभावित दस हजार किसानों को चौसठ दशमलव सात प्रतिशत अतिरिक्त मुआवजा जल्द मिलने की उम्मीद है। किसानों से जमीन की अड़चन दूर होने पर जेपी इंफ्राटेक की परियोजनाओं को पूरा करने का रास्ता साफ होगा। परियोजना के घर खरीदारों को भी जल्द कब्जा मिल सकेगा। सुरक्षा रियल्टी लिमिटेड और यमुना प्राधिकरण के अधिकारियों के बीच हुई बैठक में विभिन्न बिंदुओं पर चर्चा कर सहमति बनाने का प्रयास हुआ। दो दिन में बहाल होंगी यूपी रोडवेज की ऑनलाइन सेवाएं। परिवहन निगम ने डेवलप कराया अपना सॉफ्टवेयर। परिवहन निगम की ऑनलाइन टिकटिंग सेवा हैक होने से यात्रियों की मुश्किलें बढ़ रही हैं। इसे देखते हुए परिवहन निगम ने अपना सॉफ्टवेयर तैयार करवाया है। दावा है कि अगले दो दिन में ऑनलाइन सेवाओं को बहाल कर दिया जाएगा। इस नए सर्वर में ग्यारह हजार तीन सौ अठासी electronic ticketing machine, smart card से भुगतान और ऑनलाइन टिकट बुकिंग के सभी डेटा की फीडिंग के साथ ही दो बार सुरक्षा जांच भी हो चुकी है। राम मंदिर के गर्भगृह में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की तारीख आई सामने। अयोध्या में भव्य राम मंदिर का कार्य तेजी से किया जा रहा है। इसे लेकर राम भक्तों के बीच उत्सुकता बढ़ती जा रही है। इस बीच उत्तर प्रदेश सरकार के वित्त और संसदीय कार्य मंत्री सुरेश खन्ना ने बताया कि 22 जनवरी 2024 को राम मंदिर के गर्भगृह में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होगी। हाईकोर्ट का बड़ा फैसला, कर्मचारियों को दी बड़ी राहत, तीन महीने में पुरानी पेंशन का लाभ देने के निर्देश। उत्तर प्रदेश की इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एक बार फिर से पुरानी पेंशन योजना पर बड़ा फैसला सुनाया। हाईकोर्ट ने स्पष्ट किया कि नई पेंशन स्कीम लागू होने के बाद नियमित किए गए कर्मचारी भी पुरानी पेंशन के हकदार होंगे। यह आदेश न्यायमूर्ति विवेक चौधरी ने रणवीर सिंह व तेईस अन्य की याचिका पर दिया। पहले कक्षा में प्रवेश के लिए न्यूनतम आयु सीमा छह वर्ष निर्धारित। नई शिक्षा नीति 2020 के लागू होने के साथ ही पहली कक्षा में प्रवेश के लिए अब न्यूनतम आयु सीमा छह वर्ष निर्धारित कर दी गई। केंद्र सरकार के द्वारा इस बारे में जानकारी दिशा निर्देश के आधार पर राज्य सरकार ने न्यूनतम आयु सीमा संबंधी शासनादेश शुक्रवार को जारी कर दिया। इसके तहत अब प्रदेश के किसी भी स्कूल में छह वर्ष या उससे अधिक आयु के बच्चों का ही पहली कक्षा में प्रवेश दिया जाएगा। हालांकि आयु के पुनर्निर्धारण के कारण तय आयु सीमा छह में इस सत्र में तीन चार माह का अंतर ही रह जाता है। काशी धर्म परिषद के विधि विभाग के प्रमुख बने अमित, साधु सन्यासियों को मिलेगी निःशुल्क कानूनी सलाह। सनातन संस्कृति और सनातन धर्म के मामले में धर्मगत फैसला लेने वाले काशी धर्म परिषद के विधि विभाग के प्रमुख अमित श्रीवास्तव होंगे। अमित हाईकोर्ट के अधिवक्ता हैं। काशी धर्म परिषद के अध्यक्ष महंत बालक दास ने अमित श्रीवास्तव का नाम मनोनीत किया। उन्होंने कहा कि अमित श्रीवास्तव के नेतृत्व में हाईकोर्ट के पांच अधिवक्ताओं की समिति सनातन धर्म के विरुद्ध किए जा रही साजिशों को रोकने का काम करेगी।
इग्नू स्टडी सेंटर के पुनर्निर्मित भवन का हुआ उद्घाटन, शुरू हुई डिजिटल फॉरेंसिक लैब व ई सामग्री प्रयोगशाला। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर मोहम्मद गुलरेज ने विश्वविद्यालय के कुल सचिव मोहम्मद इमरान, कंप्यूटर विज्ञान विभाग के विभागाध्यक्ष प्रोफेसर आसिम जफर के साथ इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय के एएमयू अध्ययन केंद्र के पुनर्निर्मित भवन, कंप्यूटर साइंस विभाग में ई सामग्री प्रयोगशाला और साइबर सुरक्षा और डिजिटल फॉरेंसिक लैब का उद्घाटन किया। गोरखपुर में आपराधिक छवि को नकारेंगे, जुझारू नेता चुनेंगे। नगर निकाय चुनाव को लेकर शहर के युवा उत्साहित हैं। उनका कहना है कि देश के इस उत्सव में भाग लेकर वो देश निर्माण की दिशा में भूमिका निभाएँगे। कहा कि महापौर व पार्षद का ये चुनाव उन्हें अपने स्थानीय व कर्मठ नेता को चुनने का मौका देता है। आपराधिक छवि वालों को नकारेंगे, जुझारू नेता चुनेंगे। युवाओं का कहना है कि ऐसे नेता का चयन करेंगे जो चुनाव के समय हाथ जोड़कर वोट मांगने की बजाय जनता की जरूरत पर खड़ा हो और उनकी समस्याओं का समाधान कराए। विधानसभा चुनाव की तरह बनेंगे पिंक बूथ। विधानसभा चुनाव की तर्ज पर अलीगढ़ जिले के प्रत्येक निकाय क्षेत्र में पिंक मतदेय स्थल बनाया जाएगा। पोलिंग बूथ पर कर्मचारियों से लेकर सुरक्षाकर्मी तक महिलाओं की ही ड्यूटी लगाई जाएगी। निर्वाचन आयोग ने आदेश जारी कर मतदेय स्थलों को चिन्हित कर लेने के निर्देश दिए। अपर जिलाधिकारी वित्त और राजस्व मीनू राणा ने बताया कि चुनाव आयोग के निर्देश हैं कि प्रत्येक निकाय में महिलाओं को मतदान के प्रति जागरूक करने के लिए पिंक बूथ बनाने के निर्देश दिए गए हैं। 500 से ज्यादा भूखंडों का आवंटन रद्द होगा, प्राधिकरण ने जारी किया अंतिम नोटिस। कोरोना के कारण औद्योगिक और संस्थागत संपत्ति के आवंटियों को दिसंबर 2022 अंत तक निर्माण का अंतिम मौका दिया गया था। शर्त थी कि तय समय में क्रियाशील प्रमाण पत्र ले लिया जाए और अधिभोग प्रमाण पत्र प्राप्त किया जाए। ये शर्त पूरी न करने वाले 500 से अधिक भूखंडों का आवंटन निरस्त करने की तैयारी प्राधिकरण ने शुरू कर दी। इसमें से 43 भूखंडों का आवंटन निरस्त कर दिया गया है। पहले एपिसोड से अब तक यूपी के इकहत्तर नायकों और संस्थाओं का किया उल्लेख। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 3 अक्टूबर 2014 को आकाशवाणी के जरिए मन की बात कार्यक्रम की शुरुआत की। उन्होंने इस कार्यक्रम के पहले एपिसोड में मेरठ के गौतम पाल का उल्लेख कर यूपी को स्थान दे दिया था। गौतम पाल ने दिव्यांग बच्चों की बेहतरी के लिए नगरपालिका, महानगरपालिका और पंचायतों में विशेष योजनाओं की जरूरत बताई थी। मोदी ने उनके सुझाव को सराहा था। बाद में केंद्र सरकार ने दिव्यांगों के हित में कई कदम उठाए। नोएडा ग्रेटर नोएडा में अगले पंद्रह दिनों तक संभल के। नोएडा में अगले पंद्रह दिनों तक Noida police, traffic police, ARTO और रोडवेज संयुक्त रूप से एक अभियान चलाने जा रहे हैं। इसे discipline on the road one का नाम दिया गया। इसके तहत शहर मुख्य मार्ग, बाजार सेक्टर के अंदर school bus, dumper truck, car के अलावा अन्य वाहन अवैध रूप से पार्क किए गए मिले या रॉन्ग ड्राइविंग करते दिखे तो चालान के साथ उन्हें टो कर लिया जाएगा।
कानपुर नगर निकाय चुनाव में आठ सौ इक्यावन पार्षद प्रत्याशी मैदान में नब्बे ने वापस ली दावेदारी। नगर निगम के पार्षद पद के नब्बे दावेदारों ने अपने पर्चे वापस ले लिए। इनमें सपा और एआईएमआईएम से भी एक एक प्रत्याशी शामिल हैं। सपा से सीतांजलि वार्ड पचानवे और एआईएमआईएम से मोहम्मद सादिक वार्ड तिहत्तर ने अपने पर्चे वापस लिए, जबकि अन्य सभी निर्दलीय हैं। राम भक्तों के लिए खुशखबरी, इस रूट पर चलेगी वंदे भारत, लाखों लोगों का होगा फायदा। देश भर के विभिन्न रूट्स पर वंदे भारत ट्रेन का संचालन किया जा रहा है। इस महीने मध्य प्रदेश, राजस्थान, केरल जैसे राज्यों को उनकी पहली वंदे भारत ट्रेन की सौगात केंद्र सरकार की ओर से मिली। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इन ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। अब राम भक्तों को बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। दरअसल अयोध्या से होते हुए एक वंदे भारत ट्रेन चलाने की तैयारी है। इससे माना जा रहा है कि जो लाखों भक्त राम मंदिर के दर्शन करने की इच्छा रखेंगे, वे इसके जरिए यात्रा कर सकेंगे। धूल भरी आंधी और बारिश के आसार, पूर्वी और पश्चिमी यूपी के जिलों के लिए येलो अलर्ट। uttar pradesh के कई जिलों में आंधी और गरज के साथ बारिश के आसार बन रहे हैं। पूर्वी और पश्चिमी यूपी के जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया। मौसम विभाग की माने तो फिर से पछुआ विक्षोभ सक्रिय हो गया। ऐसे में बारिश की संभावना प्रबल है। जलवायु परिवर्तन से मौसम वैज्ञानिकों की भविष्यवाणी फेल हो रही है। उम्मीद के विपरीत महीने के अंतिम दिनों में फिर से धूल भरी आंधी और गरज के साथ बारिश की संभावना मजबूत हुई। कोरोना के बदली चाल, पचानवे फीसदी संक्रमितों में डेंगू के लक्षण, अलग लक्षणों से डॉक्टर्स को चौंकाया। कोरोना संक्रमण ने एक बार फिर से अपनी चाल बदल ली है। इस साल पॉजिटिव मिल रहे पचानवे फीसदी लोगों में डेंगू बुखार जैसे लक्षण मिले। शुरुआत में डेंगू बुखार का संदेह हो रहा है, लेकिन जांच रिपोर्ट में कोविड पॉजिटिव होने की पुष्टि हुई। संक्रमण के चौथे पांचवें दिन गंध और स्वाद न मिलने की परेशानी हो रही है। बीते चार सालों में हर बार कोरोना संक्रमण का नया तेवर देखने को मिलता है। लड़कों से ज्यादा ग्रेजुएट हो रही लड़कियां, साल दर साल बढ़ रहा आंकड़ा। मेधावियों की सूची में आगे रहने वाली बेटियां अब स्नातक की डिग्री लेने में भी लड़कों से आगे निकलती जा रही हैं। सीएसजेएमयू से वर्ष 2022 में डिग्री लेने वाले छात्र छात्राओं में लड़कियों की संख्या 9000 से अधिक है, जबकि 2018 में लड़के और लड़कियों की संख्या लगभग समान। इससे पहले यह आंकड़ा बिल्कुल उल्टा था और बेटे ग्रेजुएट होने में बेटियों से काफी आगे थे। नोएडा की कंपनी ने बिना नोटिस दिए एक सौ अट्ठानवे कर्मचारियों को बाहर किया, हंगामा शुरू। शहर में स्थित कोगिटो कंपनी ने बिना नोटिस दिए एक सौ अट्ठानवे कर्मचारियों को बाहर का रास्ता दिखा दिया। कर्मचारियों का कहना है कि नौकरी निकालने से पहले कोई नोटिस नहीं दिया गया। अचानक कंपनी के मालिक के द्वारा ऐसे काम करने के बाद कर्मचारियों में काफी रोष है। कर्मचारियों ने कंपनी प्रबंधन पर गंभीर आरोप लगाए। परिवहन निगम में साइबर अटैक पर सीएम योगी का एक्शन, रोडवेज के एमडी संजय कुमार हटाए गए। परिवहन निगम में साइबर अटैक और सर्वर हैक करने की घटना को लेकर सीएम योगी ने गंभीरता से एक बड़ा एक्शन लिया। रोडवेज के एमडी संजय कुमार को हटा दिया गया। बताया जाता है कि हैकिंग की घटना और उससे लोगों को हो रही परेशानी के कारण सीएम योगी काफी नाराज हैं। निकाय चुनाव के कारण निर्वाचन आयोग से अनुमति के बाद संजय कुमार को हटाने का फैसला लिया गया। संजय कुमार की जगह प्रमुख सचिव परिवहन वेंकटेश्वर लू को ही एमडी का चार्ज दे दिया गया है।
तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।